सो हेलो दोस्तों and welcome back to my gaming channel, this is NK. दोस्तों आज की video में आपको क्या बताऊं यार, अभी अभी तो नया बेटा वर्जन आया था 5.2.0 का और कुछ ही दिन पहले ये आया और अभी से इसमें हैकिंग स्टार्ट हो गया है। और दोस्तों ये बात सुनकर आपको फ़नी भी लगेगा कि इनको कोई बड़े टेबल में प्लेयर ऑनलाइन नहीं मिला, तो अब ये आके छोटे मोटे टेबल्स में हैकिंग करने लगे, जैसे दुबई स्क्राइबर, इस्तांबुल, इसमें ये सब हैकिंग कर रहे हैं। तो पता नहीं हैकर्स को इन छोटे मोटे टेबल में हैक करके क्या मिलता है। ऐसे भी ये दस हज़ार बीस हज़ार का टेबल है और इससे कॉइन्स से कुछ होने तो वाला नहीं है। तो पता नहीं ये सब छोटे मोटे टेबल में हैक करके क्या दिखाना चाहते हैं। और बड़े टेबल में भी हैक नहीं करना चाहिए वैसे तो, लेकिन छोटे टेबल में कम से कम इन्वायरमेंट सही था तो उसका इन्वायरमेंट अभी भी सही रहना देना चाहिए था। लेकिन नहीं भाई, इनको यहाँ पे भी हैक करना है तो यहाँ पे भी इन्होंने हैक शुरू कर दिया। तो छोड़ो, अब क्या करें हम लोग, हैकर्स तो आ गए, मिनी क्लिप नए नए अपडेट लाते रहती है और डायरेक्ट उसको अब जीजी भी बैन कर देना चाहिए जो गेम गार्जियन यूज़ होता है। अब लुलू बॉक्स भी बैन कर देना चाहिए, लेकिन हमारी मिनी क्लिप तो सुनती ही कहाँ है, आप लोग ने देखा ही होगा। तो हम लोग यहाँ पे क्या कर सकते हैं यार, ऐसे भी यहाँ पे पहले से लुलू बॉक्स तो है ही, और आपको पता होगा एक बिटेम भी आ गया नया थर्ड पार्टी ऐप जो गेम को इतना ईजी बना देता है, मतलब इतने खतरनाक खतरनाक इनडायरेक्ट शॉट्स उसमें लग जाते हैं। मतलब दोस्तों इतने सारे थर्ड पार्टी ऐप आ गए हैं कि आप लोग को अपना स्किल यूज़ करने की ज़रूरत ही नहीं है और आप लोग आराम से अपना मैच जीत जाओगे। तो यार carrom Pool खेल ही क्यों रहे हो अगर आप लोग को यही सब चीज़ से खेलना है। और भाई carrom Pool में अगर अपना स्किल ही नहीं बढ़ाओगे तो आप लोग गेम क्यों खेल रहे हो, आप लोग बस सिंपल से जवाब दे दो। और यार कॉइन्स का करोगे क्या, मुझे तो समझ ही नहीं आता है। अगर आप लोग का गेमिंग स्किल ही नहीं बढ़ेगा तो फ़ायदा क्या है गेम खेलने का, मुझे तो समझ ही नहीं आता है। तो चलो छोड़ो दोस्तों, एक तो यहाँ पे जी जी हैक भी है, उसके बारे में बात करने वाला था, तो उसी के बारे में हम लोग आज video बनाए हैं कि मेरे साथ एक जीजी हैक हुआ, गेम गार्जियन हैक। और video के लास्ट में देखना बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट भी है, मैंने एक चीज़ दिखाया है जो आपको बहुत अजीब लगे कि ऐसा भी शायद हो सकता है कि नहीं हो सकता है। तो सब आप लोग देखना video में बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा। और देखिए दोस्तों, मैं ये सब बातें बातें करते करते यहाँ पे ब्रेक टू फिनिश भी मार चुका हूँ, पहला तो फ्री स्टाइल में और दूसरा यहाँ पे चल रहा है डिस्क पुल में। तो यहाँ पे देखिए बस मेरी दो कॉइन बचती है, तो सबसे पहले मैं कनेक्शन मारता हूँ और इसके बाद मेरा ये वाला कॉइन पोर्ट होने जाता है। तो आप लोग जल्दी से video को लाइक कर दो दोस्तों, और कमेंट में कुछ नहीं लिख सकते तो कम से कम एक चीज़ ज़रूर लिख देना, कम से कम ये लिख देना।
Well done.
हाँ दोस्तों, कम से कम वेल डन तो लिख ही देना, मैंने इतना अच्छा अच्छा ब्रेक टू फिनिश आपको मार के दिखाया। और ऐसे ही आप लोग भी इजीली ब्रेक टू फिनिश मार सकते हो। तो चलिए वो सब तो मैटर हमारा ख़त्म हो गया और हम लोग देख लेते हैं कि मेरा कैसे हैक हुआ था दुबई स्क्राइबर के अंदर। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले दोस्तों कि मेरा अपोनेंट का स्ट्राइकर ही गायब था जब उसका चांस आया था, और तभी से मुझको कुछ अलग अलग शक होने लगा था कि शायद ये हैक हो सकता है, ग्लिच हो सकता है। तो अब देखिए दोस्तों, जैसे ही मैं यहाँ पे स्ट्राइकर चलता हूँ, देखिए कैसा कैसा आवाज़ आने लगता है और मेरा स्ट्राइकर भी वहाँ से गायब एकदम।
तो अब देखिए क्या है, एकदम टिक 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 करके आवाज़ आ रहा है और लगातार ही वही आवाज़ आते रहता है। तो मुझे कुछ नहीं समझ में आता क्या हो रहा है। मेरे को लगता है कभी गिलिच है या शायद हैक भी हो सकता है। और दोस्तों मुझे कन्फ्यूज़न इसलिए हो रहा था कि हैक है गिलिच है, क्योंकि मुझे एकदम विश्वास ही नहीं हो रहा था, क्योंकि एकदम छोटा टेबल है, दुबई स्क्राइबर का टेबल है और इसके अंदर भी हैकिंग हो सकता है, मुझे विश्वास नहीं हो रहा था। लेकिन दोस्तों एक बात ज़रूर है कि मुझे गुस्सा बहुत आ रहा था, क्योंकि कुछ रिस्पॉन्स ही नहीं मिल रहा था अपोनेंट की तरफ से भी, और ना ही कुछ हो रहा था गेम के अंदर, बस रुका हुआ था गेम और टिक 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 कर रहा था आवाज़। तो धीरे धीरे मुझे पता चल रहा था कि ये हैकिंग हो सकता है, क्योंकि अभी तक कुछ ग्लिच होता तो अब तक कुछ ना कुछ हो ही जाता। तो मुझे अब समझ में आने लगा था कि हैकिंग है। और जैसे ही अपोनेंट ने यहाँ पे मैसेज भेजा बाय बाय और हंसने का, तो मैं समझ गया कि हैकिंग है। और देखिए कैसे गेम ख़त्म हो जाता है।
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या।
तो दोस्तों आप लोगों ने देखा मेरे साथ हैकिंग हो गया दुबई स्क्राइबर के टेबल के अंदर, और मुझे बहुत हंसी आ रहा है कि इतने छोटे टेबल में हैक करके हैकर ने किया क्या।
कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये?
तो छोड़िए दोस्तों, अब एक और चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये video डालने से पहले मैं आपको कम्युनिटी पोस्ट में बता दिया था कि मेरे साथ हैकिंग हुआ है दुबई स्क्राइबर के टेबल के अंदर और उसकी video मैं जल्द लाऊंगा। तो पता है उस कम्युनिटी पोस्ट के कमेंट के अंदर मुझे क्या पता चला कि वो जो हैकर था वो कोई और नहीं, मेरा सब्सक्राइबर ही था एक। और वो लिख रहा था कमेंट के अंदर कि भाई मुझे लुलू बॉक्स प्लेयर पे बहुत गुस्सा आ रहा था, इसलिए मैंने दो तीन गेम हैकिंग करना स्टार्ट कर दिया और मैंने आपके साथ भी हैकिंग कर दिया। और दोस्तों जब मैंने अपने Carrom Pool के फ्रेंड लिस्ट में इस आईडी को चेक किया, हैकर के आईडी को, तब मुझे पता चल गया दोस्तों कि हाँ दोस्तों ये मेरा सब्सक्राइबर ही है और मेरे फ्रेंड लिस्ट में भी था वो। तो इससे पता चलता है कि ये सब्सक्राइबर ही मेरे साथ हैक कर रहा था और मुझे लिटरली बिलीव नहीं हो रहा था कि मेरा सब्सक्राइबर ही मेरे साथ हैक कर रहा था, पता नहीं क्यों किया इन्होंने। लेकिन छोड़िए, बहुत छोटा मोटा टेबल इन्होंने हैक किया है तो कुछ ज़्यादा कुछ दिक्कत नहीं है। लेकिन एक बात मैं इनसे कहना चाहूँगा और सबसे कहना चाहूँगा कि आप लोग लुलू बॉक्स पे एक दो बार यूज़ कर सकते हो, लेकिन हैकिंग बिल्कुल भी नहीं यूज़ किया करो, क्योंकि दोस्तों आप लोगों को पता है कि आराम से आप लोग जीत जाओ बिना कुछ किए तो आप लोगों को खेलने में मज़ा ही क्या आएगा और वैसे गेम का फ़ायदा ही क्या। इसलिए दोस्तों मैं कह रहा हूँ कि आप लोग हैकिंग बिल्कुल भी मत किया करो, लुलू बॉक्स से कभी कभी खेल लिया करो, वो भी ज़रूरी है, कभी कभी कॉइन्स कम हो जाते हैं तब। लेकिन हैकिंग बिल्कुल नहीं भाई, मेरे तरफ से नहीं है। और बहुत सारे यूट्यूबर ही मना करते हैं आप लोगों को हैकिंग नहीं करने। और भाई ये हैकिंग का परमानेंट सोल्यूशन यही है कि मिनी क्लिप इसको जब बैन करेगी तभी ये ख़त्म होगा, और कुछ नहीं हो सकता है, कोई ना कोई तो हैकिंग करता ही रहेगा गेम के अंदर। और लुलू बॉक्स का भी वही चीज़ है, जब तक बैन नहीं होगा तब तक चलते ही रहेगा। और अब तो बहुत ज़्यादा फेमस हो गया Carrom Pool के अंदर लुलू बॉक्स, आप लोग को पता ही होगा। तो चलिए दोस्तों, I hope so आपको video पसंद आई होगी। और दोस्तों आपने एक और बात नोटिस किया हो कि मैंने इनके आईडी को रिपोर्ट करना नहीं कहा है आपको, इसलिए क्योंकि हमारे सब्सक्राइबर हैं ये, और ये अब सुधर जाएंगे। इन्होंने बोला कि अब मैं फेयर खेलूँगा, आपने कमेंट रीड किया ही होगा। तो छोड़िए दोस्तों अब इन बातों को, आप लोग इसको इग्नोर करो। बस मैंने आपको दिखा दिया कि हैकिंग हुआ मेरे साथ इतने छोटे टेबल में। तो दोस्तों I hope so आपको video पसंद आएगी, तो video पसंद आएगी तो video को लाइक कर देना और चैनल पर ना तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलता है अगले video में, thanks for watching.